Daikin highest ISEER rating वाला मॉडल अपना लॉन्च कर चुका है, जिसका वीडियो आप लोगों को यूट्यूब पे मिल ही गया होगा। जिन लोगों को नहीं मिला है उन लोगों को मैं बताऊंगा कि ये मॉडल कौन सा है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को तीन ऐसे पॉइंट बताने वाला हूँ जिससे आप लोगों को ये फ़ायदा होगा कि जब भी आप highest ISEER रेटिंग वाले मॉडल जब लेते हो तो उससे आपका फ़ायदा यही होता है कि उसमें आपका इलेक्ट्रिसिटी सेव होता है, मतलब बिजली बिल कम आता है। तो इसी चीज़ का मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ बहुत खास पॉइंट, जिसमें मैं आप लोगों को तीन पॉइंट बताने वाला हूँ जिससे आप Daikin ac अगर आप यूज़ करते हो तो आपको फ़ायदा मिलने वाला है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि इस रिमोट से भी आप बहुत सी चीज़ यूज़ कर सकते हो जिससे आपका इलेक्ट्रिसिटी सेव हो सकता है। तो चलिए इस कार्यक्रम को शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, अगर आप highest ISEER rating model लेना चाहते हो तो ये डाइकिन न्यू मॉडल लॉन्च कर चुका है, जिसका ISEER रेटिंग है 6.2 और मॉडल है F T K thirty five U B sixteen U. तो ये मॉडल है जो कि डाइकिन नंबर वन ब्रांड तो है ही, साथ ही साथ ये मॉडल लॉन्च कर चुका है जिसका highest ISEER रेटिंग है, जो कि कमाल का। ये पहला पॉइंट है, कभी भी आपको इलेक्ट्रिसिटी सेव करना हो तो आप highest ISEER रेटिंग वाले मॉडल ले सकते हो जिससे आपका बिजली बिल बहुत ज़्यादा कम आएगा। तो फ्रेंड्स, पहला पॉइंट तो आपको समझ में आ ही गया होगा। अगर आप highest ISEER रेटिंग वाले मॉडल लेते हो तो उससे आपका फ़ायदा ये होता है कि आपका बिजली बिल बहुत ज़्यादा कम आता है, जो कि डाइकिन अभी न्यू मॉडल लॉन्च कर चुका है 6.2। इस मॉडल को अगर आप लेते हो तो आपका बिजली बिल बहुत ज़्यादा कम आने वाला है। अब चलिए सेकंड पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड पॉइंट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि डाइकिन में ही है। इस चीज़ को आपको इस्तेमाल करना ही चाहिए, काफ़ी आपका फ़ायदा होने वाला है इलेक्ट्रिसिटी में, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट क्या है? सेकंड पॉइंट ये है कि आप जब भी डाइकिन के रिमोट को यूज़ करते हो तो उससे एक फ़ायदा ये भी उठा सकते हो कि आपका बिजली बिल बहुत ज़्यादा कम आने वाला है। कैसे? तो चलिए पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। तो आपके रिमोट में एक मतलब फीचर्स होता है जिसमें लिखा होता है रिमोट के बटन में ई सी एन ओ, एक्नो मोड का एक फीचर्स होता है, जिसको आप अगर अब इस्तेमाल करते हो, उस बटन को प्रेस करते हैं तो ऑटोमेटिक आपका 24 टू 25 डिग्री में ऑटोमेटिक सेटअप हो जाएगा। उससे फ़ायदा ये होगा कि आपका बिजली बिल बहुत ज़्यादा कम आएगा, नॉर्मल कूलिंग आपको मिलेगा और साथ ही साथ आपका इलेक्ट्रिसिटी भी सेव होगा। तो ये कमाल का फीचर्स है जो कि डाइकिन ही प्रोवाइड करता है, तो इस फीचर का आप ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। तो ये सेकंड पॉइंट था फ्रेंड, जो कि बहुत कमाल का पॉइंट था। अब थर्ड पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कोई भी एसी के लिए, नॉर्मली ऐसा नहीं है कि डाइकिन के लिए, कोई भी एसी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों को जानना ज़रूरी है। तो सबसे तीसरा पॉइंट ये है कि आप जब भी एसी लगवाते हो, कोई भी एसी स्प्लिट लगाओ या विंडो लगाए, उससे भी आप अपना बिजली बिल सेव कर सकते हो, क्योंकि ये पॉइंट जानना ज़रूरी है। अगर इस पॉइंट को अगर आप नहीं जानते हो तो आपका इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा से ज़्यादा आएगा। तो थर्ड पॉइंट ये है कि जब भी आप एसी लगवाते हैं तो आप अपने रूम के साइज़ के हिसाब से ही एसी लगवाओ, क्योंकि अगर आप मान के चलते हैं, नॉर्मली मैं आप लोगों को एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि आपका रूम का साइज़ है डेढ़ सौ स्क्वायर फीट, ठीक है, तो आप डेढ़ टन का एसी लगाओगे तो आपका बिजली बिल कम आएगा। कैसे कम आएगा वो आप समझिए।
अगर आप रूम के साइज़ के हिसाब से एसी लगवाते हैं तो आपका एसी जल्दी से जल्दी कूलिंग करेगा और कूलिंग के बाद वो ऑटोमेटिक कट ऑफ होगा। मतलब आपका जो आउटडोर यूनिट में कंप्रेसर है, स्प्लिट एसी का जो कंप्रेसर रहता है वो ऑटोमेटिक कट ऑफ होगा, कंप्रेसर रेस्ट करेगा। तो उससे ये होगा कि आपका जो यूनिट उठता है वो यूनिट नहीं उठेगा, क्योंकि जब कंप्रेसर स्टार्ट होता है तभी वो ज़्यादा से ज़्यादा वोल्ट लेता है। तो यही चीज़ होता है कि अगर आप रूम के साइज़ के हिसाब से एसी लगवाते हो तो आपका compressor time to time auto cut होगा और कंप्रेसर आपका बंद होगा, जिससे आपका इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा कम आएगा, ठीक है। तो रूम के साइज़ के हिसाब से ही एसी लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, चाहे वो स्प्लिट रहे या फिर विंडो रहे या फिर कैसेट रहे, कोई भी एसी रहे। नॉर्मली आप रूम के साइज़ के हिसाब से अगर एसी लगवाते हो तो आपका बिजली बिल बहुत ज़्यादा कम आएगा। ये तीसरा पॉइंट था। तो ये कुछ खास पॉइंट था जिससे आप लोगों को ये फ़ायदा हो जाएगा कि आपका इलेक्ट्रिसिटी कैसे कम करवा सकते हो। साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताया कि हाईएस्ट आईएसआर रेटिंग वाला मॉडल कौन सा है, जिसका मैं आप लोगों को मॉडल बता रहा हूँ वो डाइकिन का ही है, जिसका आपको पता ही होगा कि नॉर्मली, क्योंकि यूट्यूब में बहुत से लोग इस चीज़ का वीडियो बना चुके हैं और आप लोगों को पता ही होगा। तो यही कुछ खास चीज़ है जिसका मुझे लगा ऐसा कि आप लोगों को बताना चाहिए, क्योंकि आईएसआर रेटिंग वाले मॉडल जो भी लेते हैं वो यही सोच के रहते हैं कि हमारा इलेक्ट्रिसिटी सेव हो, इसी कारण से वो हाईएस्ट आईएसआर रेटिंग वाले मॉडल लेते हैं। तो नॉर्मली आप लोगों को पता चल गया होगा कि कौन कौन सा पॉइंट है किससे हम अपना बिजली बिल सेव कर सकते हैं। तो यही डिटेल के बारे में मुझे बताना था फ्रेंड्स। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।